चुनाव दर चुनाव झेल रही बसपा प्रदेश विधानसभा उपचुनाव के माध्यम से प्रदेश में धमाकेदार वापसी का रोडमैप तैयार कर रही है, जिसके लिए पार्टी के सैक्टर प्रभारियों ने पार्टी के पुराने कार्यकर्ताओं और पूर्व विधायकों से मेल मुलाकातों का दौर शुरू कर दिया है। विधानसभा चुनाव उपचुनाव प्रत्याशी की घोषणा करने गाजियाबाद जा रहे पार्टी के सैक्टर प्रभारी नौशाद अली शनिवार को आगरा से होकर गुजरे। इस दौरान उन्होंने पार्टी के पूर्व विधायकों और चुनाव लड़े प्रत्याशियों के आवास पर जाकर मुलाकात की।
वर्ष 2012 विधानसभा चुनाव के बाद से ही बसपा का ग्राफ लगातार नीचे गया है। पार्टी हाल ही में संपन्न लोकसभा चुनाव में अपने अब तक के सबसे खराब प्रदर्शन का दंश भी झेल चुकी है, लेकिन 21 अगस्त को एससी एसटी आरक्षण को सब कैटेगराइज करने के सुप्रीम कोर्ट के आदेश के विरोध में जब भारत बंद का आह्वान हुआ तो बसपा ने इस आंदोलन की अगुवाई का जिम्मा उठाया था। इस आंदोलन की अभूतपूर्व सफलता ने बहनजी से लेकर बसपा के आम कार्यकर्ता तक को उत्साह से लबरेज कर दिया है। बसपा अपने कार्यकर्ताओं के इस उत्साह को कैश कर आगामी विधानसभा उपचुनाव के सहारे प्रदेश की सियासत में धमाकेदार वापसी का रोडमैप तैयार कर रही है। बसपा ने अपने पुराने वफादार कार्यकर्ताओं को सहेजना भी शुरू कर दिया है। पार्टी के आगरा, अलीगढ़ और मेरठ मंडल के सेक्टर इंचार्ज नौशाद अली ने गाजियाबाद जाते समय शनिवार को आगरा में प्रवास किया। इस दौरान उन्होंने पार्टी के निष्ठावान नेता पूर्व एमएलसी बीरू सुमन सहित विधानसभा और लोकसभा चुनाव लड़े प्रत्याशियों के आवास पर जाकर मुलाकात की। पार्टी के सेक्टर प्रभारी ने सभी नेताओं से पार्टी को मजबूत करने और वर्ष 2027 विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुट जाने का आह्वान किया। बसपा सेक्टर इंचार्ज नौशाद अली ने इन सभी नेताओं को पार्टी के सुनहरे अतीत से प्रेरणा लेने और प्रदेश विधानसभा उपचुनाव में पार्टी प्रत्याशियों की मदद का भी आह्वान किया। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, जिनमें आगरा मंडल के मैनपुरी जनपद की करहल विधानसभा सीट, जहां से सपा मुखिया अखिलेश यादव विधायक थे, उन्होंने कन्नौज से सांसद निर्वाचित होने के बाद इस्तीफा दे दिया है। अलीगढ़ की खैर विधानसभा सीट भाजपा विधायक और राज्य मंत्री अनूप वाल्मीकि के हाथरस से सांसद निर्वाचित होने के चलते रिक्त हुई है। गाजियाबाद विधानसभा सीट अतुल गर्ग के सांसद निर्वाचित होने के चलते रिक्त हुई है। ये तीनों विधानसभा सीटें आगरा, अलीगढ़ और मेरठ मंडल के अंतर्गत आती हैं। बतौर सेक्टर प्रभारी नौशाद अली और उनकी टीम के समक्ष विधानसभा उपचुनाव में बसपा प्रत्याशियों की जीत का रोडमैप तैयार कर आगामी विधानसभा आम चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार करना है। Vijay Baghel, SEA NEWS Agra.